अगर गलती से भी मूली के साथ खा ली ये चीज तो शरीर पर पड़ेगा बुरा असर। अगर आप भी चाहते हैं आपकी सेहत से ना हो खिलवाड़ तो हमारे साथ जान लीजिए खबर पूरी क्रमवार। गलती से भी मूली के साथ ना खाएं ये चीज, नहीं तो शरीर पर पड़ेगा बुरा प्रभाव। शरीर में खून का हो जाएगा अभाव, बीमारियां बना लेंगी शरीर में अपना घर। हमारे साथ समझिए मूली का क्या होता शरीर पर असर, साथ ही जानिए मूली के साथ कौन सी चीज खाने की सलाह नहीं देते हैं एक्सपर्ट्स। ये बहुत सिंपल सा नियम है कि जब आप एक साथ दो विरोधाभासी चीजों को खाते तो आपके शरीर पर बुरा प्रभाव पड़ता है। ये प्रभाव इतना खतरनाक होता है कि आपको गंभीर रूप से बीमार कर सकता है। कई बार तो विरोधाभासी गुणों वाली चीज आपस में मिलकर जहर बन जाया करती है और फिर यही चीज लोगों का काम तमाम कर दिया करती है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपको मूली के साथ में कौन कौन सी चीज नहीं खाना चाहिए ताकि आपके शरीर पर इसका बुरा असर ना पड़े। दरअसल अगर आप भी कभी कभार मूली खा रहे हैं तो उसके साथ गलती से भी दूध का सेवन ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको मूली के साथ दूध का सेवन करने से हार्टबर्न, गैस, एसिडिटी, पेट दर्द और एसिड रिफ्लेक्स की परेशानी होने की संभावना बनी रहती है। इतना ही नहीं, सर्द मौसम में मिलने वाली सब्जियों में मूली एक ऐसी सब्जी है जिसका सेवन सर्द मौसम में लोग अधिकतर किया करते हैं। कहा जाता है ये सब्जी सेहत के लिए अमृत का काम करती है। इस मूली में पोषक तत्वों की बात करें तो इसमें vitamin A, vitamin B, vitamin C, protein, calcium और आयरन जैसे खनिज भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो अधिकतर मानव शरीर के पाचन तंत्र को दुरुस्त किया करते हैं और कब्ज का इलाज भी आमतौर पर ये मूली हुआ करती है। कहा जाता है कि ये सब्जी पाचन का रामबाण इलाज है। इसका सेवन लोग कच्चा या फिर सब्जी बनाकर किया करते हैं। तो वहीं इस मूली को लेकर ब्रिटिश कोलंबिया विश्वविद्यालय के क्यूगमिन रोहू ने बीते दिनों बताया था कि मूली का सेवन करते समय कुछ फूड्स का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। कुछ फूड्स को मूली के साथ कॉम्बिनेशन करके खाने से बॉडी में कई तरह की परेशानियां बढ़ सकती हैं। इसको लेकर आयुर्वेदिक एक्सपर्ट आमतौर पर बताते हैं कि मूली एक ऐसी सब्जी है जिसके साथ विपरीत और विरुद्ध आहार का सेवन करने से बचना चाहिए। विरुद्ध आहार का सेवन आपका पाचन बिगाड़ सकता है और आपको कई तरह की परेशानी भी पहुंचा सकता है। एक्सपर्ट से मिली सलाह के अनुसार अगर आप मूली खा रहे हैं तो उसके साथ दूध का सेवन नहीं करें। मूली के साथ दूध का सेवन करने से हार्टबर्न, गैस, एसिडिटी, पेट दर्द जैसी दिक्कत हो सकती है। इतना ही नहीं, एक्सपर्ट बताते हैं कि अगर आप मूली खा रहे हैं तो उसके साथ करेला का सेवन भी आपके लिए हानिकारक हो सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि मूली और करेला दोनों विरुद्ध आहार है जो आपकी बॉडी में नकारात्मक प्रभाव डालेंगे। मूली का सेवन करेले के साथ करने से सांस से जुड़ी समस्याओं का खतरा हो सकता है। ये दोनों सब्जियां कॉम्बिनेशन करके खाने से दिल के रोगों का खतरा भी ज्यादा हो जाया करता है। एक्सपर्ट्स की राय के अनुसार वैसे तो मूली और संतरा दोनों ही सेहत के लिए फायदेमंद फूड है, लेकिन लेकिन जब आप मूली का सेवन संतरे के साथ करेंगे तो आपकी सेहत को नुकसान पहुंचेगा। अक्सर लोग खाने में मूली की सब्जी या सलाद के रूप में मूली को खाते हैं और उसे खाने के बाद संतरा खाते हैं। मूली और संतरा का एक साथ सेवन आपके पाचन को बिगाड़ सकता है, इसलिए इसका सेवन करने से आपको बचना चाहिए। इतना ही नहीं, अगर आप खाने में मूली का सेवन कर रहे हैं तो उसके साथ दही का सेवन बिल्कुल ना करें। मूली के साथ दही और शहद का सेवन आपके पाचन को बिगाड़ सकता है और आपकी बॉडी में कई तरह की परेशानियों को जन्म दे सकता है। फिलहाल आपकी सेहत से जुड़ी ये खबर कैसी लगी, इसको लेकर आप क्या कहना चाहते हैं, आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखकर साझा कर सकते हैं। Bureau report, PDN news.